Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भावस्था जर्नी बहुत अच्छे से चल रही है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे गर्भावस्था का चौथा महीना, किस तरीके का ये महीना होता है, क्या-क्या बॉडी में बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, बेबी कितना बड़ा हो जाता है चौथे महीने में, क्या वेट होता है बेबी का, और इसके साथ-साथ आपको अपनी क्या-क्या सावधानी रखनी होती है चौथे महीने में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे ही चौथा महीना स्टार्ट हो जाता है, कहीं हद तक आपकी वॉमिटिंग, नोजिया, मॉर्निंग सिकनेस, ये सभी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, मतलब प्रॉब्लम के दिन ख़त्म हो जाते हैं। एक से लेके तीन महीने की जो प्रेगनेंसी का टाइम पीरियड था, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव इन महीनों में होते हैं। जैसे वॉमिटिंग, खाने का बिल्कुल स्वाद चला जाता है, स्मेल की पावर बढ़ जाती है, खाना नहीं ठीक से बना पाते, काम करके थकावट फील होती है। इन सभी चीज़ों से चौथे महीने में आपको छुटकारा मिल जाता है। चौथा महीना एक ऐसा महीना होता है ना कि आप प्रेगनेंसी को एंजॉय करना शुरू कर देते हो। जब स्टार्टिंग की जर्नी होती है प्रेगनेंसी की, वो बहुत ज़्यादा आपको हार्ड लगती है, क्योंकि उस टाइम पे आपको कुछ डाइजेस्ट नहीं होता, नींद ज़्यादा आती है, थकान महसूस होने लग जाती है, काम करने का मन नहीं करता, वो सब वॉमिटिंग के करके होता है। अब इन महीने, जैसे चौथा महीना स्टार्ट हो जाता है, पाँचवा महीना स्टार्ट हो जाता है, आपकी वॉमिटिंग बिल्कुल धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, खाने में आपको स्वाद आने लग जाएगा, बॉडी की जो एनर्जी चली जाती है ना वो वापस आ जाती है। स्तनों में जो आपको कसाव सा, खिंचाव सा महसूस होता है, इन महीनों में आके आपको बहुत ज़्यादा इन चीज़ों से रिलीफ मिल जाएगा। यानी कि जो परेशानियां थी ना कहीं हद तक चौथे महीने में ख़त्म हो जाती हैं। कहते हैं ना हैप्पी सीजन जिसे बोला जाता है, उस हैप्पी सीजन को बोला जाता है चौथा महीना, क्योंकि चौथा महीना एक ऐसा महीना होता है कि आप अपनी पूरी प्रेगनेंसी जर्नी को इंजॉयली इंजॉय कर सकते हो। यानी कि जो आपका खाने का मन करता है, पीने का मन करता है, वो आप सभी चीज़ें खा पी सकते हो, डाइजेस्ट होना शुरू हो जाता है और बेबी भी जल्दी जल्दी अब ग्रो करना शुरू कर देगा। और सबसे बड़ी बात, जैसे चौथा महीना शुरू हो जाता है, तीन महीने कंप्लीट हो जाते हैं, तो मिसकैरेज का जो खतरा बना रहता है ना वो भी कहीं हद तक बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो तीन महीने अगर निकल गए आपके बहुत आराम से, तो चौथा पांचवा महीना तो बहुत आराम से निकल जाता है। प्रेगनेंसी के दूसरा ट्राइमेस्टर जब स्टार्ट होता है, जिसे बोला जाता है चौथा पांचवा छठा महीना, इन महीने में आपको बॉडी में बहुत सारे बदलाव देखने को मिलेंगे। स्टार्टिंग के डेज में आपको हल्की सी पेट में गुदगुदी, हलचल सी महसूस होगी, वो बेबी की मूवमेंट होती है। बट कई महिलाएं इसे अच्छे से समझ जाती हैं, कई महिलाएं नहीं समझ पाती। कई महिलाएं सोचती हैं शायद गैस बनी है या पेट में कसाव कसाव सा लग रहा है, तो वो बच्चे की हलचल होती है। वो कई बार बच्चा बहुत हल्का सा मूवमेंट करता है, इस करके वो फूल नहीं होता है, बट वो बेबी की ही मूवमेंट होती है। बच्चा हल्का हल्का सा अपने हाथ पैर हिलाना शुरू कर देता है, इवन मूव करना शुरू कर देता है, मुट्ठी बंद मुट्ठी खोलना, ये सब एक्टिविटी करना शुरू कर देता है पेट के अंदर, ठीक है। तो वो जो मूवमेंट होती है ना वो आपको हल्की सी फील होगी, बट कई महिलाओं को बिल्कुल फील नहीं होती, कई महिलाओं को बहुत ज़्यादा फील होती है। तो अगर चौथे महीने नहीं होती आपको बच्चे की हलचल फील, तो आपको पाँचवें महीने में ज़रूर हलचल फील होना शुरू हो जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट महीना बोला जाता है चौथा महीना प्रेगनेंसी का। ये महीने में ना आपको हल्का हल्का सा अपना पेट भी उभरना, बाहर की ओर उभरना दिखना शुरू हो जाएगा, ज़्यादा नहीं बट हल्का हल्का सा दिखना शुरू हो जाएगा। मतलब आप समझ सकते हो कि अब मेरा बेबी बम धीरे धीरे निकलना शुरू हो रहा है।
इन महीनों में देखिए ये तो आपको अलग अलग चीज़ें नज़र आएंगी, लेकिन सबसे बड़ी जो आपको मूवमेंट का मैंने बोला ना, ये सबको नहीं, हंड्रेड में से अगर एट्टी परसेंट महिलाओं की बात करें तो एट्टी परसेंट महिलाओं को मूवमेंट नहीं आती है, थर्टी परसेंट महिलाओं को मूवमेंट आना शुरू भी हो जाती है। तो ये आप मत सोचिएगा कि चौथे महीने ही मूवमेंट आती है, चौथे महीने बहुत कम महिलाओं को आती है, बट मोस्टली पाँचवें महीने से आपको हलचल आना शुरू हो जाएगी। बट बच्चा पेट के अंदर मूवमेंट करता है, अच्छे से हाथ पैर हिलाता है और इवन अपनी मुट्ठी बंद, मुट्ठी खोलना, मुंह को खोलना, ये सब एक्टिविटी अपने आपके पेट में भी करता है। इसके साथ साथ बॉडी के अंदर मेलानिन नाम की हार्मोन की मात्रा बढ़ जाती है चौथे महीने में। इसमें आपने देखा होगा आपके फेस का कलर बहुत ज़्यादा डल दिखना शुरू हो जाता है। हाँ, जो कलर आपका जैसे फेयर है तो वो थोड़ा सा आपको हल्का सा काला दिखना शुरू होगा। फेस में जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा ड्राई होने लग जाएगी, छाइयाँ हो जाएंगी, पिंपल्स हो जाएंगे, हल्के हल्के से नाक पे धब्बे होने लग जाएंगे। कई महिलाओं की नाक में सूजन भी आ जाती है चौथे महीने से, हल्की हल्की स्वेलिंग आएगी। आपने देखा होगा प्रेगनेंसी में कई महिलाओं की नाक बहुत ज़्यादा सूज जाती है, मोटी मोटी दिखना शुरू हो जाती है। वो मेलानिन नाम के हार्मोन की मात्रा करके होता है कि बाल में आपके कई महिलाओं के बहुत ज़्यादा जो झड़ते थे वो एकदम से झड़ना बंद हो जाते हैं, कई महिलाओं के बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं। तो बॉडी में इतने सारे उतार चढ़ाव होंगे, ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी चौथे महीने में। इसके साथ साथ बहुत सारी महिलाएं कमेंट करती है कि मैम हमारे एल्बो बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गए, स्तनों के जो निपल्स का कलर है वो ब्लैक हो गया है। तो ये इसलिए ब्लैक होता है क्योंकि मेलानिन नाम के हार्मोन की मात्रा बॉडी में चौथे महीने में बढ़ना शुरू हो जाती है और धीरे धीरे पाँच और छठे महीने आते आते आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाएगी। सबकी नहीं होती है बट मोस्टली महिलाओं को ये देखा जाता है जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, छाइयाँ हो जाती है, पिंपल्स हो जाते हैं, एक्ने हो जाते हैं, उनके अंदर मेलानिन नाम के हार्मोन की मात्रा प्रेगनेंसी में बढ़ जाती है। इस करके इन चीज़ों को फेस करना होता है। तो अगर ये उतार चढ़ाव आपको देखने को मिलते हैं तो ये प्रेगनेंसी के सिम्टम है, आपको डरना घबराना नहीं है। आफ्टर डिलीवरी इन सभी चीज़ों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। इसके साथ साथ पेट पे आपकी जो एक लाइन होती है जिसे बोला जाता है लिनाया निग्रा, ये लाइन भी हल्की हल्की सी डार्क दिखना शुरू हो जाएगी, ज़्यादा नहीं, हल्की हल्की सी वो उभरनी शुरू हो जाएगी, डार्क दिखना शुरू हो जाएगी। और छठे महीने सातवें महीने तक आते आते और वो और भी ज़्यादा डार्क दिखना शुरू हो जाती है। आपने देखा होगा नाभि से ऊपर एक लाइन होती है और नाभि के नीचे एक लाइन होती है, उस लाइन की बात कर रही हूँ, वो चौथे महीने से हल्का हल्का उभरना शुरू हो जाती है और नौवें महीने तक आते आते वो एकदम डार्क दिखना शुरू हो जाएगी। तो चौथे महीने वो सिम्टम स्टार्ट होता है हल्का हल्का सा दिखना। अब बात करते हैं बच्चे के विकास की, तो बच्चे की जो लंबाई है तेरह सेंटीमीटर तक हो जाती है चौथे महीने में। और वेट की बात करें तो एक सौ चालीस ग्राम बेबी का वेट हो जाता है। और महिला की बात करें तो गर्भवती महिला जब मतलब फोर्थ टाइम मतलब चौथा महीना स्टार्ट होता है तो महिला का वेट तीन से चार के जी बढ़ जाना चाहिए तो हेल्दी प्रेगनेंसी होती है। अगर आपका वेट जो भी नॉर्मल हो, जैसे पचास किलो है तो आपका वेट 53, 54 केजी हो जाता है चौथे महीने तक आते आते। इसके साथ बात करें कि बच्चा कितना बड़ा होगा, किस आकार का होगा, तो छोटा शलगम होता है, उस आकार का बच्चा हो जाता है चौथे महीने में। इसके साथ साथ जो बच्चा पेट में पल रहा होता है उसके हार्मोन में भी बढ़ोतरी होती है। जो प्रजनन प्रणाली होती है, जैसे लड़का या लड़की जाने की जो बात की जाती है, वो चौथे महीने में वो चीज़ें बन चुकी होती हैं बच्चे की। और इसके साथ साथ बच्चे के जो कान तीसरे महीने में बनते हैं, हल्के हल्के नाक बनने शुरू हो जाते हैं, हड्डियां बनने शुरू हो जाती हैं। तो चौथे महीने में ना वो चीज़ें, मांसपेशियां वो मोटी होना शुरू हो जाती हैं। जैसे जो परत होती है कानों की, हल्की हल्की सी परत बनना शुरू हो जाती है दूसरे तीसरे महीने में। चौथे महीने तक आके वो चीज़ें मोटी होना शुरू हो जाती हैं। जैसे हड्डियां बनना शुरू हो जाती है तीसरे महीने में, हड्डियों के ऊपर मांस बनना धीरे धीरे शुरू हो जाता है। मांस की जो मोटी लेयर होती है ना, वो चौथे महीने में बच्चे की बनना शुरू हो जाती है। यानी कि कानों की शेप परफेक्ट बन जाती है, नाक की शेप परफेक्ट बन जाती है, हड्डियों के ऊपर मांस अच्छे से बनना शुरू हो जाता है। वो सब चीज़ें चौथे महीने में शुरू हो जाती हैं। इसके साथ साथ बच्चे की ना सुनने की पावर भी बढ़ जाती है चौथे महीने में। जैसे आप बाहर कोई म्यूज़िक सुन रहे हो तो बच्चा उसको अच्छे से पेट में इंजॉय करता है। पाँचवें महीने तक आकर तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करेगा, क्योंकि उसकी सुनने की क्षमता धीरे धीरे बढ़ रही है। यानी कि जो एक्टिविटी बेबी पेट के अंदर तो कर रहा है वो आपको महसूस नहीं होगा, महसूस आपको ज़्यादातर पाँचवें छठे महीने में आएगा। जैसे बच्चे की एकदम से हलचल हो गई, खाना खाते हुए एकदम से हलचल हुई, पानी पीते हुए हलचल से हुई, कई बार आप रेस्ट कर रहे हो तो एकदम से बेबी किक मारता है, वो चीज़ें आपको सातवें आठवें महीने में ज़्यादा फील होंगी। मोस्टली चौथे पाँचवें महीने में आपको थोड़ी थोड़ी हल्की हल थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की हलचल शुरू होगी, लेकिन दिन में आपको 10 से 12 बार बेबी मूवमेंट करके दिखाता है और कई बार फील होता है, कई बार महिलाओं को फील नहीं होता, बट पेट के अंदर बच्चा ये एक्टिविटीज़ करता रहता है। अब चौथे महीने में आपको सावधानी क्या रखनी है कि देखिए आपका धीरे धीरे मांसपेशियों में ना खिंचाव बढ़ना शुरू हो रहा है, क्योंकि आपका देखिए पेट बाहर की ओर हल्का हल्का निकलना शुरू हो जाएगा, जिससे मांसपेशियों में खिंचाव आएगा। तो आपको टाइट कपड़े बिल्कुल नहीं पहनने, हल्के लूज कपड़े ही पहनना शुरू कर देना है चौथे महीने से। पौड़ियों को कम आपने चढ़ना उतरना है, क्योंकि आपका गर्भाशय बढ़ रहा है, तो अगर आप पौड़ियों को बहुत ज़्यादा चढ़ रहे हो उतर रहे हो तो बेबी के लिए वो हेल्दी नहीं, क्योंकि बेबी उस टाइम पे ना कंफर्टेबल फील नहीं करता। जब आप पौड़ियों को चढ़ते हो सांस लेने में आपको दिक्कत हो सकती है, सांस फूलने लग सकती है, तो इन चीज़ों को आपको फेस करना पड़ सकता है अगर आप पौड़ियाँ चढ़ते हो। तो जितना हो सके थोड़ा सा अवॉइड करो इन महीनों में पौड़ियों को चढ़ना। इसके साथ साथ अपने खान पान का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि आपकी जो वॉमिटिंग की प्रॉब्लम है, नोज़िया की प्रॉब्लम है, वो कहीं हद तक आपको बहुत ज़्यादा आराम आ चुका है। तो आप अच्छे से प्रोटीन लें, केसर वाला दूध लें, 10 से 12 गिलास पानी पिए ताकि बॉडी आपकी हाइड्रेट रहे, कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि जितनी बॉडी हाइड्रेट रहेगी उतना आप एक्टिव रहोगे, उतना एक्टिव रहोगे तो उतने ही नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप आपके बढ़ जाएंगे। ठीक है। इसके साथ साथ आपका गर्भाशय फैलता है तो आपको एक्सरसाइज, व्यायाम जिसे बोला जाता है, वो करना ज़रूरी है। अगर आप व्यायाम करते हो तो आप एक्टिव रहोगे, बेबी की नॉर्मल डिलीवरी होने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। इसके साथ साथ नॉर्मल डिलीवरी अक्सर महिलाएं चाहती हैं कि मेरी प्रेगनेंसी में नॉर्मल डिलीवरी हो, तो उसके लिए व्यायाम, सैर बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने आप को पूरी प्रेगनेंसी एक्टिव रखते हो तो आपकी हंड्रेड परसेंट नॉर्मल डिलीवरी ही होगी, अगर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो। तो अगर आप चाहते हो कि आप एक्टिव रहो, नॉर्मल डिलीवरी रहे, तो व्यायाम योगा ज़रूर करें।
डॉक्टर की राय में, और इसके साथ साथ खान पान का ज़रूर ध्यान रखें। अब बात करते हैं कि और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए, सीने में जलन हो सकती है, कब्ज और एसिडिटी की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। जब चौथा पाँचवा महीना स्टार्ट होता है ना, तो प्रेगनेंसी जब कंसीव होती है उसके बाद कई महिलाओं को बहुत ज़्यादा कब्ज रहना शुरू हो जाती है, क्योंकि जो डाइजेशन सिस्टम है वो प्रेगनेंसी में थोड़ा सा स्लो हो जाता है, थोड़ा सा आलसी हो जाता है। तो ये चीज़ें आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। इसलिए अपना खान पान ऐसा रखिए कि उसमें भर भर के फाइबर हो, ताकि आपको कब्ज ना हो, प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि कब्ज होती है तो देखिए आपको कई बार कब्ज करके पेट में कड़क सा महसूस होगा, पेट में एसिडिटी होगी, जलन होगी, जिससे खाने में आपको मन नहीं करेगा। तो इन चीज़ों से बचने के लिए भरपूर मात्रा में आप पानी पियो, इसके साथ साथ फाइबर लो, फाइबर की चीज़ें जैसे खाइए, दलिया, ओट्स, ये सब चीज़ों का ज़्यादा सेवन करो। आप फ्रूट्स ले सकते हो, मौसमी जूस पी सकते हो। ये चीज़ें अगर खाओगे तो बच्चा तो हेल्दी रहेगा, क्योंकि जो आप खान पान खाते हो बच्चे को वही सारी चीज़ें न्यूट्रिशन के तौर पर प्लेसेंटा देता है ब्लड के रूप में। तो अच्छा खान पान होगा तो बच्चा भी हेल्दी होगा। अगर आप बाहर का ज़्यादा खान पान खाओगे तो बच्चे के लिए भी वो अनहेल्दी है और आपके लिए भी अनहेल्दी है। तो प्रेगनेंसी का चाहे कोई सा भी महीना हो, बाहर का खाना अवॉइड करें, घर का खाना, हेल्दी खाना खाएं, हेल्दी फ्रूट्स लें, जूस पिएं, आपकी डिलीवरी नॉर्मल होगी, साथ साथ बेबी भी हेल्दी होगा। तो ये था प्रेगनेंसी का चौथा महीना कि इन इन महीनों में आपको ये ये बदलाव हो सकते हैं, ये ये परेशानियां हो सकती हैं। तो इन्हें देखकर डरना घबराना नहीं है, ये नॉर्मल सिम्टम है। जैसी डिलीवरी होगी इन सभी चीज़ों से आपको आराम मिल जाएगा। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके गर्भवती महिलाओं के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि वो भी इंजॉय कर सके अपने प्रेगनेंसी के चौथे महीने को, क्योंकि इसके बाद जो प्रेगनेंसी की जर्नी होती है बहुत ज़्यादा सफल हो जाती है, बहुत ज़्यादा ईजी हो जाती है। तो चलिए फिर मिलती हूँ किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है आपका, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।